तो वेलकम ऑल, आप सबका स्वागत है Book 1 के चैप्टर समकालीन विश्व में सुरक्षा, Security in Contemporary World. ये चैप्टर पहले भी सिलेबस में था कोरोना आने से पहले, लेकिन बाद में जब सिलेबस को कम किया गया तो इस चैप्टर को हटाया गया और इस साल दोबारा डाला गया है। हालांकि एक दो चैप्टर हटाए गए हैं लेकिन इसको डाल दिया गया है, तो इसलिए इस बार अब मैं चैप्टर नंबर या उसका सीक्वेंस नहीं डाल रहा हूँ जो चैप्टर का नंबर है, क्योंकि इसमें काफ़ी चेंजेस होने की वजह से सब चैप्टर के सीक्वेंस सीरियल नंबर ऊपर नीचे हुए हैं। तो चैप्टर का नाम हमारे लिए काफ़ी है, हम इसको आज पढ़ेंगे, इसका पार्ट 1 आज हम करेंगे। ये चैप्टर इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के लिए काफ़ी आपको अच्छी नॉलेज देगा, आपको काफ़ी कुछ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की टर्मिनोलॉजी, शब्द ज्ञान इत्यादि इसमें मिलेगा। तो ये काफ़ी अच्छा है आपकी नॉलेज के लिए, इसलिए बहुत अच्छे से इसको देखना। जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और टॉपिक। तो सबसे पहले आज हम करेंगे इसका इंट्रोडक्शन। प्रत्येक देश में, हर कंट्री में सबसे बड़ा जो खतरा होता है, आज की तारीख से लेकर जब तक कि मानव इतिहास को देख लो, सबसे बड़ा खतरा जब से देश, राज्य, राष्ट्र राज्य बने हैं, खतरा रहता है बाहर के सैन्य दबाव या बाहर से कोई कंट्री सैन्य हमला, मिलिट्री अटैक ना कर दे। इस खतरे की जो जड़ होती है, जो रूट कोज होता है, उसमें दूसरा देश होता है जो सैन्य कार्रवाई की धमकी देता है या सैन्य कार्रवाई करता है, मिलिट्री अटैक करता है, और प्रभुसत्ता जो देश की सोवरेनिटी है उसके लिए खतरा या भय रहता है। समकालीन विश्व राजनीति में जो Contemporary World पॉलिटिक्स है, इसमें सुरक्षा का अध्ययन बहुत ज़्यादा मैटर या यूं कह लो कि इंपॉर्टेंस रखता है, महत्व रखता है। विश्व स्तर पर अधिकांश देशों को अपनी अपनी सुरक्षा, जितने भी आप वर्ल्ड में कंट्रियों को देखोगे वो अपनी अपनी सुरक्षा को लेकर काफी चिंतित रहते हैं, उनमें चिंता रहती है। सुरक्षा का परंपरागत दृष्टिकोण ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आगे हम डिटेल में करेंगे, लेकिन अभी के लिए सुरक्षा के परंपरागत दृष्टिकोण के अनुसार एक देश की सुरक्षा को जो सबसे ज्यादा प्रेशर या दबाव रहता है वो उसकी राजनीतिक सीमाओं पर, जो उसकी बॉर्डर है उस पर रहता है। विश्व राजनीति में प्रत्येक देश को अपनी सुरक्षा के लिए खुद ही जिम्मेदार होना पड़ता है, स्वयं जिम्मेदार या यूं कह लो आत्मनिर्भर होना पड़ता है, क्योंकि आप अपनी सुरक्षा को या एक देश अपनी सुरक्षा को किसी दूसरे देश के ऊपर निर्भर नहीं छोड़ सकता है या उसकी जिम्मेदारी पर नहीं छोड़ सकता है। सुरक्षा के लिए खतरे के कई नए स्रोत या सोर्सेज भी देखने को मिले हैं, जैसे आतंकवाद इत्यादि को प्रमुख या मेन माना जाता है। आतंकवाद एक ऐसी कार्रवाई है जिसमें अवैधानिक तरीकों से सामान्य जनता के अंदर जो इलीगल तरीके या यूं कह लो इलीगल ऑप्शंस के या विकल्पों के द्वारा जनता में भय या यूं कह लो फियर को उत्पन्न किया जाता है। इससे देश में, जिस देश में भी आतंकवादी घटनाएं होती हैं, वहां शांति भंग हो जाती है। जो पीस वाला वातावरण या एनवायरनमेंट है वो बिल्कुल भंग हो जाता है, खत्म हो जाता है। ये इंट्रोडक्शन का जो है इंग्लिश कन्वर्जन है, जो इंग्लिश वाले स्टूडेंट है इसको देख सकते हैं। अब आता है सुरक्षा का अर्थ या मीनिंग या आशय, मीनिंग ऑफ Security. शब्द सिक्योर को अंग्रेजी भाषा में सोलहवीं सदी में शामिल किया गया था। यह एक लैटिन भाषा का जो शब्द है सिक्योरस, इससे बना है। इसका आशय या अर्थ होता है चिंता से मुक्ति, फ्रीडम फ्रॉम एंजाइटी। ठीक है, अब आपको मैं एक बात क्लियर बता दूं, एक या दो मार्क्स तक आपके सामने सिंपल सा क्वेश्चन आए, सुरक्षा का अर्थ, मीनिंग, आशय बताओ, तो आपको सिर्फ ये एक लाइन लिखनी है। हां, अगर एक में आए तो इतना ही लिखना, अगर दो में आए तो आप इसके साथ ये भी लिख सकते हैं, लेकिन मेरी बात याद रखना, पहले ये लाइन जरूर लिखनी है, ये बहुत मेन है, इसीलिए मैंने इसको अलग से हाईलाइट करके लिखा हुआ है। तो सुरक्षा का मीनिंग या अर्थ, Security का अर्थ या मीनिंग में आप सबसे पहले ये लाइन जरूर लिखेंगे। ये है मानव मात्र का हर प्रकार के खतरे से बचाव या सुरक्षा। तो सुरक्षा का अर्थ क्या है, यहां पे सिंपल सा लिखा है, सुरक्षा का अर्थ है मानव मात्र का हर प्रकार के खतरे से बचाव या सुरक्षा। तो ये है इसका रियल अर्थ। इसको बहुत ध्यान से याद रखना, आप सबसे पहले ये लाइन लिखेंगे, तो इंग्लिश वाले भी पहले ये लाइन लिखेंगे, अगर एक नंबर में आया दो में, और उसके बाद हम इस या इन लाइंस को भी यूज कर सकते हैं। अब आएगा आपके सामने टाइप्स ऑफ Security. Security के कितने प्रकार या सुरक्षा के कितने प्रकार होते हैं। सुरक्षा के प्रकारों को या यूं कह लो कोई पार्ट्स को दो भागों में बांटा गया है, सुरक्षा की परंपरागत धारणा या ट्रेडिशनल कंसेप्ट और सुरक्षा या Security की गैर परंपरागत धारणा या कॉन्सेप्ट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आ जाता है कितनी धारणा है, तो दो है और आपको ये दोनों के नाम लिखने को बोला जा सकता है, तो इसको बड़े ध्यान से याद रखना। अब हम अलग-अलग दोनों धारणाओं को देखेंगे या पढ़ेंगे। तो सबसे पहले सुरक्षा की परंपरागत धारणा या ट्रेडिशनल कंसर्न ऑफ Security, जो उसकी ट्रेडिशनल धारणा है या कॉन्सेप्ट है Security की, वो क्या है। सुरक्षा की परंपरागत धारणा में बाहरी खतरों को शामिल किया जाता है। बाहरी खतरे मतलब जो एक देश को बाहर से मिलते हैं या होते हैं। बाहरी खतरों में मुख्यतः या मेन माने जाते हैं सैन्य युद्ध, शक्ति संतुलन, शक्ति संतुलन के बारे में आगे हम और डिटेल में पढ़ेंगे, तथा मोर्चा बनाने के दबाव। तो बेसिकली आप मान सकते हैं बाहरी खतरों में आएगा सैन्य युद्ध, मिलिट्री अटैक या विदेशी आक्रमण, फॉरेन अटैक, या यूं कह लो एक देश के ऊपर दूसरे देश ने युद्ध कर दिया। इसके अलावा मेरी बात को याद रखना, इसके अलावा कभी-कभी परंपरागत धारणा में हम सिविल वॉर या यूं कह लो गृह युद्ध को भी शामिल कर सक-, करते हैं। तो इसको बहुत ध्यान से याद रखना, सिविल वॉर या गृह युद्ध को भी हम सुरक्षा की परंपरागत धारणा में या ट्रेडिशनल कंसर्न ऑफ Security में ही रखते हैं। तो एक देश के लिए जो सुरक्षा की परंपरागत धारणा है उसमें सबसे बड़ा खतरा सैन्य दबाव का या मिलिट्री प्रेशर का या मिलिट्री अटैक या सैन्य कार्रवाई का, सैन्य आक्रमण का ही रहता है। सैन्य कार्रवाई से एक देश की स्वतंत्रता संप्रभुता के साथ साथ नागरिकों को जीवन को भी खतरा होता है, जो उस देश के अंदर नागरिक रह रहे हैं उनकी जान को भी खतरा होता है। परंपरागत चिंताएं या यूं कह लो ट्रेडिशनल कंसर्न्स। सुरक्षा की परंपरागत धारणा में सबसे बड़ी चिंता मैंने पहले ही बताया कि सैनिक खतरे से संबंधित होती है, और इस खतरे का जो स्रोत है या यूं कह लो कि सोर्स है वो दूसरा देश, वो दूसरा देश आपका पड़ोसी भी हो सकता है या इसके अलावा कोई और देश भी हो सकता है। शत्रु देश दूसरे देश को सैनिक हमले की धमकी देता है और सैनिक कार्रवाई भी कर सकता है, और इससे क्या है कि एक देश की प्रभुसत्ता, अखंडता और स्वतंत्रता को खतरा उत्पन्न हो जाता है, डेंजर आ जाता है उस पर। इस प्रकार सैनिक हमले में ना केवल सैनिक ही मारे जाते हैं, बल्कि अगर किसी पे बड़े या मास लेवल पर अटैक या हमला हुआ है तो उस देश के नागरिक भी, जो उसके सिविलियंस हैं, वो भी हताहत होते हैं और करोड़ों रुपए की संपत्ति या कह लो कि प्रॉपर्टी भी नष्ट हो जाती है। इस प्रकार सुरक्षा की परंपरागत धारणा में या परंपरागत धारणा के अनुसार किसी देश की जो सुरक्षा को खतरा है या कह लो ज्यादातर खतरा है, उसकी सीमा जो पॉलिटिकल बॉर्डर है, राजनीतिक सीमा है, उसके बाहर से होता है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर या इंटरनेशनल लेवल पर ऐसी कोई व्यवस्था या सिस्टम नहीं होता जो एक ताकतवर, जो शक्तिशाली देश है उसको रोक सके या उसके व्यवहार पर नियंत्रण कर सके। इसलिए ताकतवर देश हमेशा, जो पावरफुल कंट्री है, जो शक्तिशाली देश है, वो हमेशा अपनी शक्ति का प्रयोग करता है और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में मनमानी करता है। ये है इसका इंग्लिश कन्वर्जन, तो जो इंग्लिश वाले स्टूडेंट है इसको देख सकते हैं। अब आएगा बाहरी सुरक्षा। जो अभी हमने देखा कि सुरक्षा की परंपरागत धारणा में सबसे बड़ा खतरा है वो बाहरी सुरक्षा का है या बाहर से हमले का है या बाहरी आक्रमण का है। तो बाहरी सुरक्षा का जो पक्ष है वो सुरक्षा का सबसे गंभीर या सीरियस पक्ष या पहलू या एस्पेक्ट रहा है। परंपरागत रूप से जितने भी राष्ट्र हैं या देश है, जब इसको बाहरी खतरा महसूस होता है तो वह बाहरी आक्रमण के कारण महसूस किया जाता है। मतलब जो बाहर से खतरा महसूस होता है वो किसी विदेशी आक्रमण या बाहर से अटैक का होता है।
इस प्रकार बाहरी सुरक्षा का संबंध सिर्फ दूसरे देश के द्वारा किए जाने वाले आक्रमण या युद्ध की संभावना वाले खतरे से होता है। इसलिए प्रत्येक राष्ट्र इस खतरे से बचने के लिए अपनी सैनिक शक्ति, मिलिट्री पावर को बहुत अच्छा रखता है। ये मेरी बात याद रखना, जितनी ज्यादा आपकी मिलिट्री पावर होगी आपको सुरक्षा का परंपरागत खतरा उतना कम होगा, जिसकी जितनी ज्यादा शक्ति वो उतना ज्यादा सुरक्षित, ये माना गया है सदा से। दूसरे देश के द्वारा जब आक्रमण किया जाता है तो केवल एक राष्ट्र की संप्रभुता, जो उसकी सॉवरेनिटी है, स्वतंत्रता, फ्रीडम और प्रादेशिक अखंडता है, उसको ही खतरा नहीं बनता, बल्कि नागरिकों के जान माल को भी खतरा या डेंजर बनता है। अब आपके सामने मेन बात आने वाली है, सुरक्षा की जो परंपरागत धारणा है, अगर उसके अनुसार एक देश के ऊपर बाहरी खतरा या कोई खतरा आ जाता है तो देश की सुरक्षा के लिए एक देश के सामने तीन विकल्प होते हैं। आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, अगर परंपरागत रूप से एक देश की सुरक्षा को खतरा है तो देश के सामने क्या विकल्प या ऑप्शन मौजूद हैं, तो आपको उसके बारे में डिटेल में बताएंगे। खास करके ये क्वेश्चन चार नंबर में काफी बार आया है, उसको पूछा जाता है। तो ये अभी हमने जो लास्ट स्लाइड या पेज किया है उसका इंग्लिश कन्वर्जन है। अब आएगा पहला ऑप्शन कि हम पहला कौन सा ऑप्शन अपना सकते हैं। तो पहला ऑप्शन होगा, अगर किसी देश को परंपरागत खतरा है या यूं कह लो कि किसी देश को खतरा है कि बाहर से कोई देश आक्रमण करेगा, तो पहला ऑप्शन है आत्मसमर्पण करना। यह एक विकल्प है कि जिसके ऊपर अटैक हो रहा है या जिसके ऊपर कोई बाहर से हमला कर रहा है जिस देश के ऊपर, वो आक्रमणकारी देश जिसने अटैक किया है उसकी बात को मान ले, युद्ध का सामना ना करे, बल्कि उसके सामने आत्मसमर्पण या सरेंडर कर दे। वैसे तो इस विकल्प से, ऑप्शन से जो युद्ध का खतरा है वो पूरी तरह टल जाएगा और जान माल की हानि वो पूरी तरह बच जाएगी। लेकिन इस खतरे के सामने अगर आप सरेंडर करते हैं या किसी बाहर के देश के सामने अटैक करते हैं तो काफी इसके भी गंभीर परिणाम देखने को मिलते हैं। इसको अपनाने से, इस विकल्प को अपनाने से एक देश की संप्रभुता, स्वतंत्रता, यहां तक कि उसका आत्मसम्मान, सम्मान, सेल्फ रिस्पेक्ट और प्रादेशिक अखंडता की स्थिति कुप्रभावित होती है। और कई बार जो देश सरेंडर करता है, आत्मसमर्पण करता है, उसको अपनी धन संपत्ति, यहां तक कि हो सकता है अपने देश के एक जमीन का टुकड़ा काट कर आक्रमणकारी देश को देना पड़े और उसको टालने के लिए उसे जो भी शर्तें देगा आक्रमणकारी देश वो माननी पड़ेगी सरेंडर करने वाले या आत्मसमर्पण करने वाले देश को। ऐसा करना हमेशा कायरता का प्रतीक, एक यूं कह लो कि कोवर्डनेस का सिंबल माना जाता है। ये कोई अच्छा ऑप्शन नहीं है, लेकिन बिल्कुल ही अगर कोई कमजोर देश है जो जिसके सामने लड़ने की शक्ति नहीं है या उसको लगता है उसकी हार तो बुरी तरह से निश्चित है, तो उसके लिए मजबूरी है इस ऑप्शन को उसे अपनाना पड़ता है।
दूसरा ऑप्शन, अगर परंपरागत खतरा होता है तो उसके सामने, एक देश के सामने ये है, अपनी शक्ति को, पावर को बढ़ा चढ़ा कर दिखाना। बेसिकली क्या है कि अगर एक देश के ऊपर दूसरा देश अटैक करने वाला है तो जिस देश पे अटैक या हमला होने वाला है वो क्या करे कि अपनी शक्ति का इतना बढ़ा चढ़ाकर प्रदर्शन करे कि जो आक्रमण या अटैक करने वाला देश है उसको अपनी विजय के बारे में, अपनी विन के बारे में शंका, एक संदेह, एक डाउट पैदा हो जाए। जो आक्रमण करने वाला देश है उसको ये महसूस होने लगे या वो फील करे कि अगर उसने सही में युद्ध किया तो शायद विजय प्राप्ति तो नहीं होगी, वो जीत तो नहीं पाएगा, विन तो नहीं हो पाएगा, उल्टा उसको लॉस या हानि उठानी पड़ेगी। इस एक विकल्प से आक्रमणकारी में दुविधा की स्थिति, एक डाउट की स्थिति आ जाती है और वो कई बार आक्रमण करना या व्यवहारिक रूप से रियल लाइफ में या रियल स्थितियों में जो वास्तविक परिस्थितियां उसमें युद्ध करने का इरादा बदल सकता है। हालांकि इस ऑप्शन का भी अपना खतरा है। इससे हो सकता है कि बाहरी खतरा या बाहरी आक्रमण का संकट टल जाए और सुरक्षा मिल जाए, लेकिन इस विकल्प से ये खतरा है कि आक्रमणकारी देश अगर वो देखे कि भैया अगर मैं आक्रमण कर रहा हूं और सामने वाला अपनी शक्ति बढ़ा चढ़ा कर दिखा रहा है, अच्छा मैं इसको और ज्यादा बुरी तरीके से सबक सिखाता हूं, और आक्रमण करने वाला देश और ज्यादा गुस्से में आ जाए, वो बल्कि कि पीछे ना हटे या वो ये ना सोचे कि चलो ठीक है अभी आक्रमण नहीं करता, उसको इतना गुस्सा आ जाए, इतना एंगर में आ जाए कि और ज्यादा गुस्से से ज्यादा शक्ति के साथ अटैक करे, तो ये भी हो सकता है कि हमला जो है वो बहुत ज्यादा तीव्र या यूं कह लो बहुत ज्यादा शक्तिशाली भी हो सकता है। तो ये एक खतरा भी रहता है जिस देश के ऊपर अटैक होने वाला हो, इसलिए इस ऑप्शन का भी बड़ा देखकर इस्तेमाल करना चाहिए। इराक के शासक सद्दाम हुसैन का नाम आप सबने सुना होगा, उन्होंने बार-बार इस ऑप्शन को अपनाया है। जब जब अमेरिका ने हमला किया, दो बार देखा हमने खाड़ी युद्ध हुआ, तो दोनों बार ये बोला कि अगर युद्ध हुआ तो अमेरिका की माओ बहनों के लिए पछताने का वक्त होगा, अमेरिका की नस्लें खत्म हो जाएगी, ऐसे ऐसी बातें बोली। तो ये बड़ा चढ़ाकर ही बोलना था। तो इस ऑप्शन का इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन इसके भी अपने कुछ यूं कह सकते हो कि एक नकारात्मक परिणाम हो सकते हैं। ये है इसका इंग्लिश कन्वर्जन। नेक्स्ट आएगा कि तीसरा ऑप्शन क्या है, अपना सब कुछ लगाकर युद्ध करना। बाहरी सुरक्षा का ये तीसरा और आखिरी विकल्प है। अगर एक देश को लगे कि भैया आक्रमण तो होगा या दूसरा देश आक्रमण और युद्ध करके मानेगा, तो सबसे बड़ा यही एक ऑप्शन है, बहादुरी से मुकाबला करना और अपने समस्त संसाधन, अगर आपके ऊपर हमला हुआ है तो आप अपने देश को बचाने के लिए जो कुछ आपके पास साधन, संसाधन, सोर्सेज, रिसोर्सेज है, सब कुछ लगा दो, अपनी अंतिम शक्ति तक का प्रयोग करो और आक्रमणकारी जिसने अटैक किया है उसको पराजित करो, उसको हराओ और उसे इतना मजबूर कर दो कि वो अपना कदम वापस लेने पर बाध्य हो जाए या मजबूर हो जाए। युद्ध के दौरान इस बात का ध्यान रखा जाता है ये सबसे बड़ी बात है कि आपका जो या एक देश का नुकसान जिस पर हमला हुआ है वो, या दो देशों में अगर वॉर हो रही है तो एक ये सिंपल सा फॉर्मूला है, युद्ध हो रहा है तो कि अपना नुकसान हमेशा कम से कम हो और शत्रु का अधिक हो। जितना अधिक शत्रु का नुकसान एक देश करेगा उतना ज्यादा शत्रु राष्ट्र पीछे हटेगा और वो हार जाएगा। और अगर वो हारेगा तो जाहिर सी बात है कि आप सुरक्षित हो जाएंगे। और जो जीतेगा वो अपनी शर्तें भी, ये भी याद रखना, जो राष्ट्र युद्ध में जीतता है वो जरूर से जरूर कुछ ना कुछ शर्तें संधि के रूप में, ट्रीटी के रूप में दूसरे राष्ट्र पर जो हारता है उस पर लगाता है। तो ये एक ऑप्शन सबसे अच्छा माना जाता है कि जब एक स्वाभिमानी राष्ट्र, एक सेल्फ रिस्पेक्टेड नेशन के ऊपर कोई युद्ध करे तो वो यही रास्ता अपनाए, अपना सब कुछ लगाकर युद्ध करे। इंडिया ने जब जब पाकिस्तान ने अटैक किया 65, 71, तब तब इस एक विकल्प को अपनाया है और भारत ने पाकिस्तान को हमेशा युद्ध में धूल चटाई है। तो ये वाला ऑप्शन लास्ट ऑप्शन है। तो अब हम चलते हैं आगे। बाहरी आक्रमण से सुरक्षा के परंपरागत उपाय। अगर कहीं किसी देश पर बाहर से हमला या एक्सटर्नल अटैक हो जाए या कोई विदेशी आक्रमण हो जाए तो पहले जो देश थे वो कौन से उपाय या परंपरागत उपाय, या यूं कह लो कि जो परंपरागत या पुराने उपाय तरीके अपनाता था एक देश, वो कौन से होते थे या कौन से होते हैं। तो पहला तरीका होता है कि अगर किसी देश पर अटैक होने की संभावना है उससे बचने के लिए शक्ति संतुलन। ये बहुत पुरानी कंसेप्ट है, इसके लिए तो आप, मैं कहता हूं कि अगर आप आगे बीए ऑनर्स POLITICAL SCIENCE वगैरह करेंगे तो बहुत डिटेल में स्टडी करना पड़ेगा। तो शक्ति संतुलन क्या है? अगर जब भारी आक्रमण हो रहा है और उससे सुरक्षा का जो परंपरागत उपाय है तो पहला है शक्ति संतुलन। ये क्या है? शक्ति संतुलन का अर्थ है किसी राज्य या देश के बीच शक्ति या यूं कह लो पावर का बंटवारा इस तरह से किया जाए या हो, हो या करना है कि किसी एक देश के पास इतनी ताकत, शक्ति या पावर ना हो कि वह अपनी शक्ति या पावर के दम पर अन्य राज्य को दबा सके। यानी कोई भी राष्ट्र इतना ज्यादा शक्तिशाली ना हो जाए कि दूसरे राज्य या देश के अधिकारों का हनन या यूं कह लो कि उसका एक्सप्लोइटेशन, शोषण या उसके ऊपर यूं कह लो अपना अधिकार ना जमा सके। यह सिद्धांत राज्यों के मध्य संबंधों का सबसे महत्वपूर्ण और मौलिक सिद्धांत रहा है। आप ये मान सकते हो कि लगाकर 16वीं शताब्दी से लेकर आज तक लगभग 20वीं शताब्दी के अंत तक शक्ति संतुलन राष्ट्रों के लिए सबसे बड़ा सुरक्षा का उपाय या यूं कह लो कि सबसे बड़ा तरीका रहा है। आप देखोगे प्राचीन यूरोप में और वर्ल्ड पॉलिटिक्स में 16वीं शताब्दी से ही लगभग इस उपाय को अपनाया जाने लगा था। शक्ति संतुलन की जो स्थिति होती है बैलेंस ऑफ पावर की, इससे क्या होता है, आक्रमणकारी देश को आक्रमण करने से रोका जाता है या ये स्थिति उसको आक्रमण करने से रोक सकती है। और यदि आक्रमण फिर भी कोई आक्रमण करता है, यूँ कह लो आक्रमण हो ही जाए, तो शिकारी राष्ट्र को यह स्थिति बचा सकती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट रहा है, आपको आगे बहुत बार पढ़ना होगा, इसलिए इसको बहुत ठीक से याद रखना। अब देखो शक्ति संतुलन को आप ठीक से अच्छी तरह से समझ लीजिए। हालाँकि देखो पेपर में आ जाए तो आप सिर्फ जो मैंने अभी पाँच छह लाइन बताई है वो लिख सकते हो, लेकिन आपके लिए आप जब आगे जाओगे ग्रेजुएशन वगैरह में तो इसके ऊपर बड़े डिटेल में पूछा जाएगा, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा इसके ऊपर नॉलेज हासिल करनी है, तो आप इसको ठीक से देखना। पड़ोस के शक्तिशाली देश के द्वारा जब किसी छोटे और कमज़ोर देश पर आक्रमण या अटैक किया जाता है तो छोटे देशों को पड़ोस के देशों से हमेशा खतरा बना रहता है। जब किसी की स्थिति ताकतवर बन जाती है तो मतलब अगर कोई भी देश हो उसको लगता है कि वो बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हो गया है, तो उसके अंदर शक्ति का जो नशा है, पावर का एक कहते हैं ना, एक घमंड आ जाता है, वो आ जाता है कि भैया मेरे सामने तो कोई टिक ही नहीं सकता। तो वो क्या करता है, अपनी शक्ति का प्रभाव छोटे देशों पर जरूर जमाना चाहता है और उन्हें अपने नियंत्रण या दबाव में रखना चाहता है। और ये भी कोशिश करता है कि जो कमज़ोर देश है उसके क्षेत्रों को, उसकी टेरिटरीज को तोड़कर उसकी ज़मीन को अपने देश में मिलाया जाए। यह आवश्यक नहीं है कि कोई बड़ा देश अपनी शक्ति की घोषणा करे, पहले अनाउंसमेंट करे कि देखो मैं शक्तिशाली हूं और फिर प्रभाव फैलाए। वो तो बस किसी भी बहाने से, हो सकता है कि कोई छोटा सा ही बहाना लगाए और उसके बाद वो पड़ोसी देश पर आक्रमण कर दे या पड़ोसी देश की सुरक्षा के लिए खतरा बन जाए। अब ऐसे में छोटे देश को क्या है, उसके सामने कोई मतलब ऑप्शन ही नहीं बचा अब तो भाई अब सामने शक्तिशाली देश है तो वो क्या करेगा, वो क्या करेगा, जो पड़ोसी देश के शत्रु राष्ट्र हैं, जो पड़ोसी देशों से मित्रता का संबंध तो बनाएगा, लेकिन जो शक्तिशाली देश है, जो एक कमजोर देश का शत्रु देश है, और उस शत्रु देश का जो दूसरा शक्तिशाली एक शत्रु है, मतलब ये कह लो दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है एक सिंपल कंसेप्ट में। तो क्या करेगा, एक राष्ट्र जो कमजोर है वो अपने पड़ोसी शक्तिशाली शत्रु राष्ट्र के दूसरे शत्रु जो शक्तिशाली है उसके साथ मित्रता का संबंध बनाकर रखेगा। और अगर मन मुटाव की स्थिति में जहाँ कहीं ऐसी स्थिति हो कि आपका युद्ध, मानकर चले कि एक देश का दूसरे देश से युद्ध होने वाला है और एक कमजोर देश को यह लगता है कि जिससे उसका युद्ध होने वाला है वो जो शक्तिशाली राष्ट्र या देश है उसका किसी और राष्ट्र से पहले युद्ध हुआ था और वो जिससे हुआ था वो भी शक्तिशाली है, तो उससे वो अच्छे संबंध बनाएगा और बड़े देश के शत्रु देशों के साथ मित्रता करके उनका समर्थन और सहयोग प्राप्त कर लेगा या करना चाहिए। यही एक विचार है शक्ति संतुलन का। शक्ति संतुलन का विचार सिर्फ एक, एक ही कंसेप्ट या एक ही बुनियाद पर काम करता है कि शत्रु का शत्रु मित्र है, या यूँ कह लो एक शक्तिशाली शत्रु के शक्तिशाली शत्रु को ही ढूंढा जाए और उससे मित्रता करके जो अपने ऊपर अटैक करने वाला शक्तिशाली शत्रु है उससे बचा जाए। तो ये काफी अच्छा एक विचार रहा है और काफी जमाने तक इसको अपनाया गया है। तो ये इसका इंग्लिश कन्वर्जन है। दूसरा जो ऑप्शन है वो क्या है, सैन्य गठबंधनों का निर्माण। देखो, शक्ति संतुलन का विचार अपनी जगह है, लेकिन इसके अलावा भी परंपरागत सुरक्षा के लिए दूसरे उपाय अपनाए जा सकते हैं। तो दूसरा आता है सैन्य गठबंधनों का निर्माण। परंपरागत सुरक्षा व्यवस्था में जब अटैक की संभावना रहती है तो सैन्य गठबंधनों का भी अपना महत्व है। जो मिलिट्री अलायंस है उसका भी एक महत्व, इंपॉर्टेंस है। सैन्य गठबंधन का उद्देश्य होता है देश की सैन्य हमले से रक्षा करना। सैन्य गठबंधन मिलिट्री अलायंस बनाकर एक विशेष क्षेत्र में जहां जहां ये यूँ कह लो कि मिलिट्री अलायंस बना है, सैन्य गठबंधन जिस क्षेत्र में बना है वहां ऑटोमेटिक अपने आप एक तरह का एक उस क्षेत्र में, एक विशेष क्षेत्र में जहां जहां सैन्य गठबंधन हुआ है वहां उस विशेष क्षेत्र में शक्ति संतुलन बन जाता है या शक्ति संतुलन बनाए रखने का प्रयास किया जाता है। वर्तमान समय में इसका सबसे सटीक जो एग्जाम्पल है, एकदम एक्यूरेट एग्जाम्पल है नाटो। हम सब नाटो के बारे में पढ़ चुके हैं। तो नाटो इसका एक बहुत बड़ा सटीक उदाहरण है। ये विश्व का एक बहुत माना हुआ मिलिट्री अलायंस सैन्य गठबंधन है। नाटो की फुल फॉर्म है नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसके अलावा और भी मिलिट्री अलायंस देखने को मिलते हैं, सीटो। इसके अलावा 1955 में सोवियत संघ ने भी नाटो के जवाब में एक संगठन या यूँ कह लो मिलिट्री संगठन या मिलिट्री गठबंधन बनाया था जिसका नाम था वार्सा पैक्ट। तो सोवियत संघ ने 1955 में जो वार्सा पैक्ट बनाया था ये भी एक मिलिट्री अलायंस सैन्य गठबंधन था। होता क्या है कि मिलिट्री अलायंस या सैन्य गठबंधन में कई सारे राष्ट्र एक दूसरे के साथ सैन्य गठबंधन बना लेते हैं और जो देश एक सैन्य गठबंधन में शामिल होंगे उनका एक सीधा सा ये कंसेप्ट होता है या सीधा सा एक काम होता है, ये विचार होता है कि अगर किसी एक देश पर भी बाहर के देश ने हमला किया तो सभी मिलकर इसका जवाब देंगे। तो इस तरह का सैन्य गठबंधन परंपरागत सुरक्षा के उपाय में माना जाता है। तीसरा आएगा अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था। हालाँकि ये अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था वाला जो कंसेप्ट है, विचार है, ये ज्यादा तभी कामयाब होता है जब ये बहुत मजबूत हो। तो किसी देश पर यदि आक्रमण होने का मुख्य कारण मजबूत अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का ना होना माना जाता है। मतलब अगर एक कमजोर देश पर आक्रमण हो रहा है तो ये मान लो कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था कमजोर है, वो शक्तिशाली राष्ट्र को रोक नहीं पा रही है। विश्व स्तर पर अगर आपको हिंसा रोकनी है तो एक मजबूत संगठन होना चाहिए, और अगर आप हिंसा नहीं रोक पा रहे हैं तो समझ लो कि अंतर्राष्ट्रीय संगठन मजबूत नहीं है। राज्य के अंदर की जहां तक बात है तो राज्य इतना शक्तिशाली होता है, हर ज़्यादातर अगर राज्य माने जाए, देश माने जाए, तो गवर्नमेंट इतनी तो सक्षम होती है कि वो अपने नागरिकों को आराम से शासित कर सकती है, आराम से उनके ऊपर रूल कर सकती है। मतलब बहुत कम ऐसे देश होते हैं इंटरनली रूप से, आंतरिक रूप से, जो इतने कमजोर हो जाते हैं कि अपने लोगों को ही ना संभाल पाए। लेकिन आंतरिक तत्वों से जो खतरे होते हैं वो इतने गंभीर नहीं माने जाते। ये तभी गंभीर होते हैं जब बहुत बड़े गृह युद्ध की स्थिति उत्पन्न हो जाए। अदरवाइज छोटा मोटा विरोध होता है, विद्रोह होता है, तो इसको एक देश या उसकी सरकार संभाल लेती है। लेकिन जो सबसे बड़ा खतरा होता है वही वही होता है कि बाहरी सुरक्षा या बाहरी सेना से जो खतरा है वो, क्योंकि इससे बचने के लिए एक देश को बड़ी सेना रखनी पड़ती है और उसके रख रखाव पर काफी धन खर्च होता है। संयुक्त राष्ट्र संघ हम सबको पता है यूएनओ है, लेकिन कोई ये विश्व राज्य नहीं है, विश्व राज्य या कोई वर्ल्ड स्टेट नहीं है यूएनओ। ना तो यूएनओ के पास अपनी निजी पर्सनल सेना है और ना ही ऐसा वो कुछ कर सकता है कि शांति और सुरक्षा स्थापना वो अपने दम पर स्थापित कर सके। अगर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति और सुरक्षा, इंटरनेशनल लेवल पर पीस और Security को एस्टेब्लिश करना है, स्थापित करना है, तो यूएनओ को अपने सदस्य राष्ट्रों की सेनाओं पर ही निर्भर या डिपेंड रहना पड़ता है। यही कारण है कि यूएनओ बहुत सारे युद्ध को नहीं रोक पाता है। क्यों? क्योंकि युद्ध करने वाला बहुत शक्तिशाली देश हो सकता है, जैसे अमेरिका, जैसे कि अभी आपने देखा रशिया ने यूक्रेन पे अटैक कर दिया, तो क्या कर लिया यूएनओ ने? और यूएनओ अगर चाहेगा भी तो क्या कर लेगा? सारे देश अटैक करेंगे तो भी रशिया के पास 8000 परमाणु बम है। तो ये एक ऐसी अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था जो बहुत मजबूत हो, इसका ना होना भी काफी हद तक एक देश के लिए भारी खतरा उत्पन्न करता है। तो अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था सुरक्षा के परंपरागत उपाय से जो आप बचने का उपाय है, अगर ये एक मजबूत हो तो एक देश को बचा सकती। तो ये है इसका इंग्लिश कन्वर्जन जो अभी हमने ऊपर किया है। नेक्स्ट आएगा आंतरिक सुरक्षा। देखो आप इस चीज को बहुत ध्यान से सुनना, क्योंकि ये एक ऐसी बात है जो एक देश को बहुत मजबूत बनाती है। अगर आप परंपरागत सुरक्षा का एक पक्ष या महत्वपूर्ण पक्ष या एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट को देखो तो वो है आंतरिक सुरक्षा। यह मुख्य रूप से मतलब जो आपकी एक देश की आंतरिक सुरक्षा है वो किस पर डिपेंड करती है, तो यह मुख्य रूप से मेनली अच्छी अर्थव्यवस्था, उस देश की शांति और कानून व्यवस्था और आंतरिक शांति पर निर्भर करती है। मतलब अगर आप परंपरागत सुरक्षा के विचार को देखो तो उसका एक पहलू या इंपॉर्टेंट पहलू या यूँ कह लो कि एक महत्वपूर्ण पक्ष आंतरिक सुरक्षा External Security इसलिए है क्योंकि ये एक देश के किन चीजों पर निर्भर करती है कि उस देश की अर्थव्यवस्था अच्छी है कि नहीं, कानून व्यवस्था लॉ एंड ऑर्डर अच्छा है कि नहीं, और जो उस देश में इंटरनल पीस है, आंतरिक शांति है, वो है कि नहीं। अगर ये तीनों चीज अच्छी है, इस पर ही डिपेंड करता है कि वो देश बाहर से सुरक्षित रहेगा कि नहीं, क्योंकि आंतरिक सुरक्षा की तुलना में बाहरी सुरक्षा को ज्यादा अभी तक महत्व दिया गया है। लेकिन प्रैक्टिकली या व्यावहारिक रूप से देखो तो बाहरी सुरक्षा का जो आधार है, जो हम बाहरी सुरक्षा बाहरी सुरक्षा या कोई दूसरा देश आक्रमण कर देगा, उसका जो आधार है, जो बेस है, उससे बचने के लिए जो मेन चीज आती है वो आती है आंतरिक सुरक्षा, External Security. जिस देश की External Security मजबूत नहीं है तो उसके बिना बाहरी सुरक्षा कभी मजबूत नहीं हो सकती। अगर एक देश की आंतरिक सुरक्षा कमजोर पड़ती है तो वहाँ क्या स्थिति होगी? उस देश में गृह युद्ध, सिविल वॉर, आंतरिक कलह, इंटरनल डिस्टरबेंस, जगह जगह पर क्या होगा, विद्रोह, विरोध, कानून का भंग होना, हड़ताल, अलगाववादी आंदोलन, मतलब वो देश इंटरनली कलेश में लगा रहेगा और वहाँ की जनता आपस में लड़ती रहेगी और उस देश की सारे संसाधन, उस देश का सारा पैसा किसमें लगा रहेगा, अपने देश में शांति कायम करें, किसी तरह से लॉ एंड ऑर्डर लाए। मतलब कि ये मान लो कि अगर एक देश को कमजोर करना है तो उसमें आंतरिक कलह फैला दो, वहाँ के देश में जितने भी लोग आपस में लड़वा दो उनको बुरी तरह से, उससे क्या होगा, वो आंतरिक कलह में लगे रहेंगे और जितना ज्यादा ध्यान आंतरिक कलह पर रहेगा या साधन आंतरिक कलह पर लगेंगे, वो देश बाहरी रूप से उतना कमजोर होता रहेगा। ठीक है, और ऐसे में क्या होता है, जब एक देश आंतरिक रूप से कमजोर हो जाता है, उसकी अर्थव्यवस्था बिल्कुल चौपट हो जाती है, यूँ कह लो इकोनॉमी अच्छी नहीं है, कानून व्यवस्था लॉ एंड ऑर्डर ठीक से काम नहीं कर रहा है, इंटरनली पीसफुल नहीं, आंतरिक रूप से शांति नहीं है, तो ऐसे में क्या होगा, वो आंतरिक रूप से कमजोर हो जाएगा। और अगर कमजोर हो जाएगा तो इसका लाभ कौन उठाएगा, जो दूसरा शत्रु राष्ट्र है वो उसका लाभ उठाकर उस पर आक्रमण कर देता है। तो सुरक्षा के उपाय में चौथा आंतरिक सुरक्षा भी आता है कि एक देश अपनी अर्थव्यवस्था को अच्छा करे, कानून व्यवस्था बिल्कुल अच्छे से मेंटेन हो, स्थापित हो, आंतरिक रूप से शांति हो। क्योंकि ऐसे में क्या होगा, अगर ये सारी चीजें होंगी तो वो देश सारा सारा का सारा ध्यान कहाँ लगा देगा, बाहरी सुरक्षा पर आराम से लगा सकता है और वो अपने आप को बाहरी रूप से सुरक्षित कर सकता है। तो ये है इसका इंग्लिश कन्वर्जन जो अभी हमने किया है। तो अब हम आते हैं कि आंतरिक सुरक्षा को, अभी हमने देखा कि इंटरनल Security कितनी इंपॉर्टेंट है, आंतरिक सुरक्षा कितनी महत्वपूर्ण है, लेकिन फिर भी परंपरागत तरीकों में या परंपरागत सुरक्षा के तरीकों में बाहरी सुरक्षा को फिर भी ज्यादा विशेष महत्व दिया गया आंतरिक सुरक्षा के मुकाबले। तो ऐसा क्यों है कि बाहरी सुरक्षा को ज्यादा इंपॉर्टेंट या ज्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है? तो इसके काफी कारण माने जाते हैं। ये क्वेश्चन चार नंबर में बहुत बार आ जाता है कि आंतरिक सुरक्षा ज्यादा जरूरी है कि बाहरी, या बाहरी सुरक्षा को ज्यादा महत्वपूर्ण क्यों माना जाता है, क्यों इंपॉर्टेंट माना जाता है। तो इसको आप ठीक से देखना। पहला कारण यह है बाहरी सुरक्षा को महत्वपूर्ण या इंपॉर्टेंट मानने का, सेकेंड वर्ल्ड वार, दूसरे महायुद्ध विश्व युद्ध के बाद अमेरिका और सोवियत संघ ये आंतरिक रूप से बहुत एकीकृत, जो इंटरनली बहुत यूनाइटेड देश के रूप में उभरे थे, और ये इंटरनली बहुत शांति संपन्न, पीसफुल थे। इसी कारण ये क्योंकि बहुत ज्यादा पीसफुल और बहुत ज्यादा इंटरनली इंटीग्रेटेड या अखंड थे, एकीकृत थे, तो ऐसे में इन सब ने सारा ध्यान कहां लगाया, इन दोनों ने बाहरी सुरक्षा पर। तो आप देखोगे ज्यादातर देश जो बाहरी सुरक्षा पर ज्यादा ध्यान दे रहे थे वो वही थे जो इंटरनली आंतरिक रूप से बहुत शांतिपूर्ण थे, एकीकृत थे, यूनाइटेड थे। दूसरा, पश्चिम के अधिकतर देश जितने भी हम वेस्ट कंट्री बोलते हैं, उनके सामने अपनी सीमा के अंदर जो उनकी पॉलिटिकल बॉर्डर है, मतलब जो एक देश के अंदर की बात है वहां की बात करें तो उनके अंदर जो बसे वर्ग, समूह, समुदाय, इनके अंदर आंतरिक रूप से कोई चुनौती नहीं थी। मतलब कि एक मतलब कि पश्चिमी देशों के सामने ऐसा कोई चैलेंज ही नहीं था कि इसके अंदर या इनके अंदर जो लोग रह रहे हैं, जो वर्ग रह रहे हैं, समूह रह रहे हैं, क्लासेस, समुदाय, कम्युनिटी, समाज, सोसाइटी में रह रही है, वो आपस में लड़ें और उनकी तरफ से जो अंदर रह रहे लोग, समूह, समुदाय थे, इनकी तरफ से देश को, सरकार को कोई चुनौती नहीं थी। ये व्यापक रूप से राष्ट्रवाद के सूत्र में जुड़े हुए थे। इनके अंदर जो लोग रह रहे थे आराम से राष्ट्रवाद के सूत्र में जुड़े थे। इसीलिए जितने भी वेस्ट कंट्री थे, पश्चिमी देश थे, इन्होंने सारा ध्यान कहां पर दिया? बाहरी सुरक्षा पर दिया। तीसरा, शीत युद्ध के दौर में जो कोल्ड वार का टेन्योर था, उसमें अमेरिका के नेतृत्व में बना पश्चिमी संगठन, पश्चिमी संगठन जो अमेरिका के नेतृत्व में बना, अभी मैंने बताया, इसमें सबसे शक्तिशाली सैन्य गठबंधन बोला जाता है नाटो। वो सोवियत संघ के साम्यवादी गुट से ईर्ष्या करता था, उससे बहुत ज्यादा जलता था। अमेरिका पूंजीवादी विचारधारा वाला था, तो और जितने भी पश्चिमी यूरोप के देश थे ये भी अमेरिका के पूंजीवादी विचारधारा वाले थे। तो इन लोगों के गुट को बोला गया पश्चिमी गठबंधन। ये जो गठबंधन था पश्चिमी, ये सोवियत संघ के साम्यवादी गुट से बहुत ईर्ष्या करता था, जलता था, और इसके कारण दोनों गुटों के मध्य सैनिक प्रतिस्पर्धा, एक जो मिलिट्री कंपटीशन टाइप चल रहा था, इसी कारण इन देशों ने सारा ध्यान सीमा पार के खतरों पर दिया।
और इनका ध्यान इंटरनल Security, आंतरिक सुरक्षा पर बहुत कम गया, क्योंकि सारा का सारा ध्यान कोल्ड वार, शीत युद्ध के दौरान बाहरी सुरक्षा पर था। तो फोर्थ पॉइंट इसमें आएगा, जितने भी यूरोप के शक्तिशाली देश थे उन्होंने जो गुलाम देश बनाए थे, जो उपनिवेश बनाए थे, वो उनकी जनता के खून खराबे से बिल्कुल परेशान हो चुके थे, क्योंकि यहाँ के लोग किसी भी हालत में स्वतंत्र होना चाहते थे, फ्री होना चाहते थे। 1950 के दशक में फ्रांस को वियतनाम में और 1960 के दशक में ब्रिटेन को केन्या में ऐसे ही संघर्षों का सामना करना पड़ा। तो धीरे धीरे क्या था, 1950 और 60 का दौर वो था जब जितने भी यूरोप के शक्तिशाली देश थे इन लोगों को अपोज या विरोध झेलना पड़ता था और काफी खून खराबा हो रहा था। नेक्स्ट आएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको बहुत ध्यान से देखना। आंतरिक सुरक्षा की दृष्टि से देखें तो तीसरी दुनिया के देशों और विकसित देश, विकसित देश मतलब कि प्रथम विश्व, फर्स्ट वर्ल्ड के देशों की जनता के सामने जो खतरे हैं उसके मध्य कई अंतर है, इसमें कई डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। देखो, अगर आपको पहली दुनिया, दूसरी दुनिया, तीसरी दुनिया नहीं पता है तो इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है जो चैनल पर है और उसमें मैंने पूरे इस टॉपिक को डिटेल में बताया है कि प्रथम विश्व या पहली दुनिया क्या है, दूसरी दुनिया क्या है, तीसरी दुनिया क्या है। इवन मैंने उसमें और ज़्यादा अच्छे तरीके से ये भी बताया है पहली दुनिया में कौन से देश हैं, दूसरी दुनिया में कौन से देश हैं, तीसरी दुनिया में कौन से देश हैं। प्रथम विश्व में पहली दुनिया में ज़्यादातर विकसित देश आते हैं। इसके अलावा इन सब की क्या विशेषताएं हैं, हर जो विश्व के देश हैं, पहली दुनिया, दूसरी दुनिया, तीसरी दुनिया, इन देशों की क्या विशेषताएं हैं। तो इस टॉपिक को आप ठीक से जरूर देख लेना। देखो, ये मत देखो कि इस साल आएगा कि नहीं आएगा, आप ये देखो आपके आगे भी ये चीजें काम आएगी, तो इसको बहुत ध्यान से देख लेना। ये जो पहली दुनिया, दूसरी दुनिया, तीसरी दुनिया है, इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको जरूर से देखना। तो अब आपको देखना है कि आंतरिक सुरक्षा जो External Security की दृष्टि से देखो तो तीसरी दुनिया और पहली दुनिया या विकसित देशों के सामने जो खतरे हैं उसमें कई अंतर पाए जाते हैं। पहला, तीसरी दुनिया के देशों में आंतरिक संघर्ष या आंतरिक सैन्य संघर्ष की चिंता होती है। जितने भी तीसरी दुनिया के देश हैं या थर्ड वर्ल्ड की कंट्री है, उनमें यह खतरा तो है ही कि बाहर से मिलिट्री अटैक होगा या कोई भारी आक्रमण होगा, लेकिन इसके अलावा आंतरिक रूप से भी सैन्य संघर्ष, जो इंटरनली मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट की भी स्थिति बनी रहती है, जो विकसित देशों में बिल्कुल भी नहीं है। पहली दुनिया के देशों के सामने ये वाली चिंता या खतरा नहीं है कि पहली दुनिया के देशों में आंतरिक या इंटरनली मिलिट्री संघर्ष या मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट होगा या नहीं। पहली दुनिया में नहीं है, ये केवल तीसरी दुनिया में देखने को मिलता है। दूसरा, तीसरी दुनिया के देशों में अलगाववादी आंदोलनों ने भी जोर पकड़ा है। विकसित देशों या पहले विश्व की देशों में ये खतरा नहीं है। देखो, अलगाववादी आंदोलन का यहां मतलब है कि एक देश के अंदर कुछ लोग अलगाव या एक देश से अलग होकर टुकड़ा करने की कोशिश करें। आप देखोगे कश्मीर में भी सेपरेटिस्ट है, अलगाववादी है, जो कश्मीर को भारत से अलग करने के लिए आतंकवादी घटनाएं करते हैं। तो इस प्रकार अगर आप देखोगे ज्यादातर तीसरी दुनिया के जो देश हैं वहां अलगाववादी आंदोलनों ने सेपरेटिस्ट जो मूवमेंट है उन लोगों, उन चीजों ने जोर पकड़ा है। लेकिन ऐसा सेपरेटिस्ट या अलगाववादी आंदोलन विकसित देशों में नहीं देखने को मिलता, या यह खतरा जो है अलगाववादी आंदोलन का ये प्रथम विश्व या विकसित देशों के सामने नहीं है। तीसरा, तीसरी दुनिया के देशों को अपने पड़ोसी देशों के द्वारा सैनिक हमले की आशंका हमेशा रहती है। जितने भी तीसरी दुनिया के देश हैं इनके सामने सबसे बड़ा खतरा क्या होता है कि उनका पड़ोसी देश कहीं उस पर आक्रमण ना कर दे। इसी कारण उनके बीच सीमा रेखा, जो हमारी पॉलिटिकल बॉर्डर है, राजनीतिक सीमा है, अथवा अन्य कोई कारण भी हो सकता है, बॉर्डर या सीमा के अलावा भी और कारण हो सकता है जिससे कि जनता को खतरा लगा रहता है कि पड़ोसी देश आक्रमण ना कर दे। जैसे कि आप देखोगे इंडिया, इंडिया भी तीसरी दुनिया का ही देश बोला जाता है। इंडिया को बॉर्डर पे खतरा है पाकिस्तान से, चीन से। ऐसे ही ज्यादातर जितने भी तीसरी दुनिया के देश देखोगे उनको अपने पड़ोसी राष्ट्रों से सीमा पर खासकर की ज्यादा खतरा होता है। इसके अलावा भी कोई खतरा हो सकता है, लेकिन विकसित देशों की जनता के सामने ये जो सीमा वाला खतरा है, पड़ोसी देश आक्रमण कर देगा इसका खतरा है, ये जो खतरा है ये ज्यादातर थर्ड वर्ल्ड, तीसरी दुनिया के देशों और तीसरी दुनिया के देशों के नागरिकों में रहता है। विकसित देशों की जनता के सामने ऐसा कोई बड़ा खतरा नहीं रहता या ये खतरा बहुत कम होता है। आप देखोगे अमेरिका की सोसाइटी या समाज में रहने वाले जो लोग हैं, नागरिक हैं, उनको ये खतरा बहुत कम है कि उन पर कोई अटैक करेगा। पता है कि जो हमारी सेना है, मिलिट्री पावर है, वो बहुत ज़्यादा शक्तिशाली है और कोई देश हम पे आक्रमण नहीं करेगा, बहुत मुश्किल है। ऐसे ही प्रथम विश्व जो विकसित है, बहुत ज़्यादा विकसित है, बहुत ज़्यादा शक्तिशाली है, उन लोगों को ये खतरा नहीं रहता क्योंकि पता है कि हमारा देश बहुत सक्षम है, बहुत शक्तिशाली है और बहुत ऐसे कम चांस है कि कोई हम पर हमला करे। अब आएगा सुरक्षा की अपरंपरागत या गैर परंपरागत धारणा। देखो इस चीज को बहुत ध्यान से देख लेना क्योंकि इसके ऊपर कई बार क्वेश्चन आता है कि सुरक्षा की अपरंपरागत धारणा या गैर परंपरागत धारणा क्या है, इसका क्या अर्थ है। तो इसको बड़े ध्यान से सुनना, मैं इसको बड़े आराम से आपको समझाता हूं।
ये आपको अर्थ में लिखना नहीं है, मैं पहले ही बता रहा हूं, ये आपको सिर्फ समझा रहा हूं, लिखना क्या है मैं आपको बताऊंगा। गैर परंपरागत सुरक्षा धारणा सैन्य दबावों या मिलिट्री प्रेशर से अलग होती है या बाहर होती है। इसमें मानव के अस्तित्व को या उसके ह्यूमन के एग्जिस्ट, एग्जिस्टेंस को प्रभावित करने वाले व्यापक दबाव या खतरे आते हैं। इसके अलावा जो मिलिट्री प्रेशर है, सैन्य आक्रमण है, इसके अलावा भी ऐसे बहुत ज्यादा खतरे या दबाव को गैर परंपरागत धारणा में शामिल किया जाता है जो परंपरागत सुरक्षा के खतरों में शामिल नहीं किया जाता था। संकीर्ण अर्थ में मानव सुरक्षा व्यक्तियों को, या यूं कह लो कि जो आप अगर संकीर्ण, आप अपनी यूं कह लो कि एक नैरो माइंडेड सोच से सोचोगे तो मानव सुरक्षा को केवल एक ही खतरा माना जाता है कि हिंसा से खतरा था। तो परंपरागत धारणा मानव को केवल हिंसा से बचाती थी कि बाहर का कोई आक्रमण ना कर दे। लेकिन अगर ब्रॉड व्यापक अर्थ में देखोगे तो सुरक्षा की गैर परंपरागत धारणा हर प्रकार के खतरे से बचाती है, बीमारी, प्राकृतिक आपदा या विपत्ति इत्यादि से भी सुरक्षा देती है। इसके अलावा वैश्विक सुरक्षा, वैश्विक ताप वृद्धि, ग्लोबल वार्मिंग, अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद, इंटरनेशनल टेररिज्म, महामारी के खतरे से भी सुरक्षा देती है। देखो ये आपको याद रखना है। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए सुरक्षा की गैर परंपरागत धारणा या अपरंपरागत धारणा का अर्थ बताओ, आपसे क्वेश्चन पूछा जाए नॉन ट्रेडिशनल Security का मीनिंग बताओ, तो आपको सिंपल सा ये लिखना है, ये वाला एक्यूरेट इन शब्दों को लिख देना, एक में या दो में आपको ये ही लिखना पड़ेगा, इसमें कोई चेंज मत करना। सामान्य शब्दों में गैर परंपरागत सुरक्षा या यूं कह लो नॉन ट्रेडिशनल Security की धारणा या कंसेप्ट में परंपरागत खतरों के साथ साथ, ऐसा नहीं है कि इसमें परंपरागत खतरे, बाहर से कोई आक्रमण ना कर दे, युद्ध ना हो जाए, उन खतरों को शामिल नहीं किया जाता, उन खतरों को भी शामिल किया जाता है। यहां पे क्लियर मैं देखो आपको मेंशन कर रहा हूं और लिखा भी है कि परंपरागत खतरों के साथ साथ वो खतरे भी शामिल है, नवीन खतरों को भी शामिल किया जाता है। अब ये नवीन खतरे क्या-क्या हो सकते हैं, जैसे गरीबी, पॉवर्टी, बेरोजगारी, अनएम्प्लॉयमेंट, भूखमरी, आतंकवाद, टेररिज्म, निरक्षरता, कुपोषण, वैश्विक ताप वृद्धि, बीमारियां या महामारी, दुर्घटना या एक्सीडेंट, प्राकृतिक आपदाएं। प्राकृतिक आपदाओं में आपके पास कोई एक आपदा नहीं है, भूकंप, आग या और कोई भी सुनामी जैसी आपदा हो सकती है, इन सब खतरों को भी शामिल किया जाता है। तो कहने का मतलब यह है कि अपरंपरागत धारणा में पुराने खतरों के साथ साथ नवीन खतरे जिससे भी मनुष्य को खतरा है उनको भी शामिल किया जाता है, चाहे वो खतरा कैसा भी हो, अगर उसकी जान को खतरा है तो मतलब खतरा है, इस चीज को शामिल किया जाता है। ये है इसका इंग्लिश कन्वर्जन जो अभी हमने ऊपर किया है। ये आप अपनी एक नॉलेज के लिए जरूर देख लो, ये आपके बहुत काम आएगा। सुरक्षा की अपरंपरागत धारणा का संबंध मानव सुरक्षा की आधुनिक मॉडर्न संकल्पना से है। सुरक्षा की परंपरागत धारणा में युद्ध, विदेशी आक्रमण, गृह युद्ध और आंतरिक गड़बड़ी को ही या गृह युद्ध को ही खतरा बताया जाता था, लेकिन आजकल सुरक्षा से संबंधित खतरों की बात करें तो इस सूची का लिस्ट का विस्तार हुआ है, एक्सपेंशन हुआ है। यह माना जाता है कि व्यक्ति और समाज को या समाज में रहने वाले मानव समुदाय को जो खतरे हैं वो और भी तत्व हैं जो उन्हें चोट पहुंचा सकते हैं, या मनुष्य को सुरक्षा से संबंधित और भी खतरे हैं जिससे कि मनुष्य की मुक्ति होनी है या सुरक्षा के उपाय करके उन खतरों से मुक्त होना जरूरी है। आज यह माना जाता है कि सुरक्षा केवल राज्य को बाहरी आक्रमण या राज्य को ही नहीं चाहिए, बल्कि समस्त मानव समाज को, संपूर्ण मानवता को सुरक्षा चाहिए। ऐसे में राज्य को खतरा पहुंचाने वाले कारकों की सूची तो तैयार हो सकती है। आप बड़े आराम से बता सकते हो कि विदेशी आक्रमण, बाहर से युद्ध, इन चीजों की सूची तो बना सकते हो, लेकिन मानव समाज को कौन-कौन से खतरे हैं इनकी सूची को एग्जैक्टली बनाना बहुत ज्यादा आसान नहीं है, क्योंकि ये पता नहीं कितने ही खतरे ऐसे हैं जिससे मानव समाज को, मनुष्य को खतरा है। आज तो नए-नए प्रकार के खतरे रोज पैदा होने लगे हैं। उदाहरण के लिए आपके सामने कोरोना वायरस वाला ये जो महामारी वाला दौर आया, किसने सोचा था 2019 तक कि ऐसा भी दौर आएगा कि लॉकडाउन लग जाएगा, लोग मरेंगे, और ये सारी जो हमारे को विपदा, एक यूं कह लो महामारी का जो हमारे को एक प्रकोप झेलना पड़ा, वो भी हमें देखा है। तो आप देखो कि सुरक्षा को लेकर जो ये नई धारणा है, इस प्रकार के खतरों की आप एग्जैक्ट सूची नहीं बना सकते हैं। तो ये है इसका इंग्लिश कन्वर्जन जो अभी हमने किया। Thank you for watching. ये वीडियो थोड़ा लंबा हो गया था, लेकिन इसको करना बहुत ज़रूरी था क्योंकि हमें एक ही वीडियो में इस पूरे कंसेप्ट को करना था, वरना आगे जो है इसका चेन जो है वो ब्रेक हो जाती। तो जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। मैं हूं विक्रांत, आप देख रहे हैं POLITICAL SCIENCE 90 plus marks.